तो धोस्तों कि एक ड्र शाल से लहातार वीडियो बनादे उए काफी फीबर आ रहा है और गर से निकलना तो भहत मिश्कल है गर में भी बोलना बहुत मुश्किल है था कि भे इतले बोला भी जारा है ये कंडिशन है और त nag थीन तिन प्लैंकologि में उले है और तब भी ठंड लग रही थी तो ये कंडिशन हो गई थी इसलिए वीडियो नियुनी और आ तो आज थोड़ा सा ठीक फिल हो रहा था फीवर अभी भी है मतलब और वीक्नेस बहुत है पूरी तरह सही नहीं हुआ हूं और कुछ भी खाया नहीं जा रहा है लेकिन थोड़ी सी हम्मत हुई तो सोचा वीडियो बनाई जाए बताया जाए आप लोगों कि वीडियो क्यों न आज मतलब मतलब सिहरा है कि क्या ही हो गया सब म्हीनत कराभ हो कि लागाता में बर्कॉट भी करा रा था सारी फीजिक खराभ हो गई ऀसा मुझ काया नहीं जा रहा हूंए और गर से निकला हूं से फोन भी मरे पास नहीं था मतलब बहुत ही बुरी हाल कि आप देख सकते हो मैं ब्लैंकेट में ही लेटा हुआ हूँ मौसम बदल रहा है और इतनी ठंड थी तो ठंड नहीं लगी तो फीवर नहीं आया कुछ नहीं हुआ और अब ये ठंड जा रही है हवा चल रही है तेज तो तो दोस्तों बहुत बुरी हालत हो गई इसलिए वीडियो नहीं बना पाय है आप लोगों के लिए कोईश करें कि जल्दी जल्दी सही हो जाएं दवाई भी ले ली है डॉक्टर के पास भी गया था डॉक्टर नहीं कहा है कि ठंड लग गई है और दवाई खाई ये ठीक हो जाएंगे तो दवाई भी खा रहा है लेकिन दोस्तों ये पडेज वाला मुझसे नहीं खाया जाता बहुत बुरी हाला तो जाती है पूरे मूं का स्वाद बिगड़ा हुआ है मन कर रहा है को इसके अंदर अपर के अंदर भी एक बुलें वाला टी शर्ट पहन रखा है तो काफी ठंडा लग रहा है मतलब ऐसा फीबर आया कि मुझे लाइफ में कभी यह कंडिशन हो गई और मतलब पहले दिन की फीबर आया उस दिन तो मैंने कुछ खाया यह पानी तक नहीं पिया जा रहा था यह कंडिशन हो गई घरवाले भी डर गए सब लोग और बहुत बरी हालत हो गई आज जाके थोड़ा सा रीकावर हुआ हूं थोड़ी कंडि हैं जरूर बताइए मेरे लिए बाकी मिलते हैं दोस्तों जल्दी बस यही बताने के लिए वीडियो बनाई है बाकी हालत बहुत खराब हो गई थी आप जाके थोड़ा ठीक लग रहा है हम मिलते हैं नेक्स वीडियो में